Hi, I am TP Singh from Gurunanak Properties में आपका स्वागत है। आज chandni chowk मॉल, कई लोग कहते थे कि बन के थोड़ा डिले हो जाएगा या प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं होगा। सब लोगों के मन में मतलब जो ये बोलते थे कि मॉल टाइमली कंप्लीट नहीं होगा, मॉल कंप्लीट हो चुका है। बहुत खुशी की बात है कि मॉल ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है और ऐसा मॉल जो chandni chowk में बना है अगले 500 साल बाद भी दोबारा नहीं बन पाएगा, ना पहले था ना अब बनेगा, बिकॉज वहाँ पे फुटफॉल इतना ज़्यादा है पब्लिक का। और मेन मोटिव क्या था मॉल बनाने का? पार्किंग को लेके। सबसे मेन इशू था पार्किंग। एनडीएमसी का लैंड था, पीपीपी मॉडल पे ये बेस्ड प्रोजेक्ट था, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। वैसे तो इस ज़मीन को नॉर्मली कोई भी नहीं दे, ले सकता था, बट सिर्फ लेने के पीछे इसका लॉजिक यही था कि मॉल, जो वहाँ पे एक मॉल की बहुत सख्त ज़रूरत थी और प्लस एक पार्किंग प्लेस की ज़रूरत थी। वहाँ पे पार्किंग सिर्फ ओनली 200 गाड़ियों की हो सकती थी, 200 या 500, 200 या 300 गाड़ियों की। आज उसी जगह पे सेम पार्किंग में मॉल भी बन गया और प्लस 2200 गाड़ियों की पार्किंग भी पॉसिबल है। सो, ये मॉल बन के रेडी है। इसमें जो ग्राउंड लेवल पे अगर हम बेसमेंट में जाएं तो इसमें वही वाली पार्किंग, Multi-level Parking बना रखी है जिसमें कि कार्स एक के ऊपर एक खड़ी भी हो सकती है। एक बात क्लियर ये याद रख लो कि इस मॉल को बनाने के पीछे और सक्सेस के पीछे एक ही कॉज था, यहाँ पे पार्किंग की प्रॉब्लम बहुत बड़ी थी। और अगर एक बार मॉल बन गया तो वो उसका चलना तय है। तीन प्लेसेस कभी पीछे नहीं हट सकते मॉल्स में, वन chandni chowk, सेकंड सदर बाजार और करोल बाग। ये तीनों पे अब नए कॉन्सेप्ट आ रहे हैं मॉल के और तीनों हिट रहेंगे, कोई रोक नहीं सकता इनको। अब मैं आपको बता रहा हूँ इस पे three level parking, multi parking है। ये बिल्कुल गुरुद्वारा, गुरुद्वारा सीसगंज गुरुद्वारा साहब के बिल्कुल साथ में ये मॉल सिचुएटेड है। और वहाँ पे अब आपको आप देखेंगे बहुत सारे चेंजेस अब chandni chowk में अब थोड़े दिन बाद आपको दिखेंगे। और थ्री लेवल मल्टी पार्किंग है यहाँ पे नीचे और ऊपर मॉल के भी पार्किंग है। और सबसे बड़ी बात, इसको मेट्रो से डायरेक्ट, दिल्ली मेट्रो से डायरेक्ट गेट नंबर 5 से सीधा कनेक्ट किया गया है इस मॉल को। क्यों कनेक्ट किया गया इस मॉल को डायरेक्टली? क्योंकि जितने भी पैसेंजर्स हैं वो यहाँ पे आएंगे और सबसे मेन फुटफॉल कैसे रहेगा, सुनो ध्यान से।
2200 कार्स हैं, अगर दो लोग भी उसमें हुए, ध्यान से कैलकुलेशन समझो, जो 4400 लोग तो मॉल में रहेंगे। जैसे आज एक मॉल खुलता है, लोग ही नहीं होते अंदर तो मॉल चलेगा कैसे? लोग हो गए तभी तो उनका खाने पीने का भी दिल करेगा, शॉपिंग का भी करेगा। तो यहाँ पे 2200 कार्स हैं, वो तो लगनी कंफर्म है क्योंकि जगह है नहीं है, और अगर उनको चांस मिलेगा तो आ, वो डेफिनेटली वहाँ पे आएँगे। तो फोर्टी फोर हंड्रेड तो कार्स की जगह, सॉरी फोर्टी फोर हंड्रेड तो लोग हमेशा आपको मिलेंगे वहाँ पे। और सेकंड, जो दिल्ली मेट्रो का स्टेशन है वहाँ से भी हजारों लोग chandni chowk के अंदर उनको जाना पड़ेगा मॉल के अंदर। तो मॉल के अंदर अगर हजारों प्लस ये दस हजार लोग अगर रहेंगे तो सोचो मॉल की ग्रोथ रेट पे कितना इफेक्ट पड़ेगा। मॉल के चलने पे ये बहुत अच्छा इम्पैक्ट डालेगा। सेकंड, हम एक न्यू स्कीम देने जा रहे हैं जिसके लिए दोबारा वीडियो बनाया गया। 12% अभी हमारे पास कुछ यूनिट्स जो chandni chowk में पड़ी थी उसमें हम 12% रेंटल इनकम देने जा रहे हैं। ये नया ऑफर है, न्यू ऑफर है, ये पहले नहीं था, अभी निकाला गया है Omaxe की तरफ से। जो यूनिट्स हमारे पास कुछ पेंडिंग बचे हैं उनमें 12% रेंटल इनकम मॉल बनने के बाद भी एक साल, पहले तो होता था कि मॉल बन, बनने के बाद 12% इनकम खत्म हो जाएगी। अब हम एक न्यू ऑफर देने जा रहे हैं जिसका ये वीडियो बनाया गया है। अब 12% इनकम एक साल मॉल के बनने के बाद भी आपको मिलेगी। तो सोचो ये बहुत ही अच्छी बात है आपके लिए। और प्लस 9% रेंटल इनकम तीन, अगले तीन साल भी मिलेगी। तो 4 साल तक आप सेफ हो गए। मॉल बन, मॉल इज रेडी। ये भी नहीं कह सकते कि मॉल अब तैयार नहीं है, बनेगा, Omaxe बनाएगा नहीं बनाएगा, वो क्वेश्चन भी खत्म हो गया। ओसी, ओसी के बाद सारे ब्रांड्स जो बहुत ही इंटरनेशनल ब्रांड्स भी आ चुके हैं वहाँ पे, वो अपना फिटिंग शुरू कर देंगे और 27 साल की लीज भी रहेगी। तो मैं आपको बता दूं इसमें कितने परसेंट ग्रोथ आई, लोगों ने कितने परसेंट, लोगों को एक बस ये डाउट था कि यूनिट रीसेल नहीं हो रही, तो अब आपकी यूनिट्स रीसेल भी होना स्टार्ट हो जाएंगी कि मॉल जब बन के रेडी होता है और फंक्शनल होता है तभी यूनिट्स की रीसेल होती है। इसलिए जो लोग बोलते थे कि रीसेल नहीं हो रही, तो अभी वो यूनिट को रोक के रखें। जैसे ही मॉल तैयार हो गया रीसेल में यूनिट्स बिकनी शुरू हो जाएंगी। फिर आपसे अभी आप लोगों के पीछे भाग रहे हैं, फिर लोग पीछे भागेंगे आपके कि मुझे यूनिट दे दो अपनी, पर थोड़ा सा वेट करो। देखो, और प्राइस अप्रिसिएशन की बात करें तो एक लाख पैंतीस हजार पे हमने शुरू किया था ग्राउंड फ्लोर में, आज का रेट 2 लाख है। सोचो 48% का ग्रोथ। अभी मॉल चला भी नहीं है, शुरू भी नहीं हुआ। एक लाख दस हजार पे हमने यूनिट बेचनी शुरू की थी फर्स्ट फ्लोर पे, आज रेट है one lakh sixty five thousand. नब्बे हजार पे हमने शुरू की थी बेचनी Food Court में थर्ड फ्लोर पे, तो आज उसका रेट है 140। मैं आपको एक छोटी सी कैलकुलेशन समझा रहा हूँ जिसमें कि आपको ये पता लग जाएगा कि इन्वेस्टमेंट कितने की है। सपोज हम 40 स्क्वायर फीट की यूनिट अगर आपको देते हैं और रेट है एक लाख चालीस का, तो 56 लाख की यूनिट आपको पड़ गई, जिसमें कि हर महीने आपको फिफ्टी सिक्स थाउज़ेंड रेंट आना शुरू हो जाएगा अगले एक साल तक। उसके बाद भी रेंट आएगा तो आप फोर्टी परसेंट पैसे तो विड्रॉ ही कर लेंगे। और उसके बाद सत्ताईस साल की लीज। तो अगर आप, आपने वो टाइम निकाल दिया कि आप पहले नहीं खरीद पाए तो एक लास्ट चांस और देने जा रहे हैं हम आपको। तो फटाफट फ़ोन उठाओ और अपनी यूनिट को बुक करो। बहुत हाई फाई ब्रांड्स यहाँ पे, जैसे कल्याण ज्वेलर्स, बीकानेर, के बहुत हाई फाई ब्रांड सारे यहाँ पे आ चुके हैं। अब बस आपको वेट है तो आपकी एक शॉप खरीदने की वेट है। अब छोटी सी इनकम से भी स्टिल एक हम आखिरी चांस दे रहे हैं chandni chowk में दोबारा से शॉप खरीदने का। सो आ, आप जल्दी से जल्दी मेरा नंबर फ्लैश होता है, फ़ोन करो, अपनी यूनिट बुक करो। चालीस लाख रुपए सिर्फ फिफ्टी सिक्स लाख में हम यूनिट देने जा रहे हैं और आपको पाँच साल तक, चार साल तक एक रिटर्न देने जा रहे हैं fixed. So thanks for watching my video और जल्दी से जल्दी कॉल करके अपनी यूनिट बुक करें। थैंक्स।